भारत में काफी विरोध झेलने के बाद Release हुई विवादित फिल्म Padmaavat को अब Malaysia के सिनेमाघरों में Release होने से रोक दिया गया है। Malaysia के national film censorship board ने भंसाली की फिल्म Padmaavat को देश में Release पर रोक लगा दी है। बता दें कि LPF के अध्यक्ष अजीज ने एक बयान में कहा कि
फिल्म की कहानी इस्लाम की संवेदनशीलता को छूती है। यह अपने आप में Malaysia एक मुस्लिम बहुल मुल्क में एक बड़ी चिंता का विषय है।
16वीं सदी के कवि मलिक मोहम्मद जायसी की रचना Padmaavat पर आधारित इस फिल्म का देश में राजपूत संगठन राजपूत करनी सेना ने ऐतिहासिक तथ्यों से खिलवाड़ करने का आरोप लगाते हुए काफी विरोध किया था। काफी मशक्कत के बाद फिल्म 25 जनवरी को Release हो पाई। जहां Release के बाद फिल्म भारत में बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई कर रही है, वहीं अब देखना दिलचस्प रहेगा कि ये फिल्म Malaysia के सिनेमाघरों में Release हो पाती है या नहीं। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना मत भूलिएगा।